बिस्मिल्ला रमान रहीम असलाम लेकुम प्रेंट्स कैसे हैं आप सब और आज मैं जो प्रोड़क्ट का रिव्यू आपके साथ शेयर करने आए हूं यह हैं मैक और यह लोकल पाकिसानी ब्रैंड है मेड़ बाइ कराची है यह और इसका नंबर है आईवरी और यह इतनी अच्छी वेस है कि अगर हम इसे किसी अच्छे ब्रैंड के पैंकेक्से भी कंप्यर करें तो यह कम नहीं हैं किसी से पीछे नहीं है काफी अच्छा रिजर्ड आइब खाल इसका मैं अपने असलों में भी यह यूस करती हूं और काफी अच्छे मुझे इसके रि और गीले स्पँज के साथ यूज कर सकते हैं यह इस तरह से नर्म होगा यह ना तो ज्यादा ओईली और ना ही ज्यादा ड्राइ हार्ड फॉम में सही नहीं होती ही देखें इस तरह से हो बस यह चीज होनी चाहिए यह बेस्ट है और इसकी बेस आप येकीन करें कि कम से कम भी ह हम इसका टाइम देखें तो साथ आठ घंडे कहीं भी विनिंगे जो के हम ट्राइलाउन टीवी पैंट सिक से भी अगर बेस बनाएं तो वो भी मतलग के इतना टाइम भी निकाल जाए तो लोग इतना ही खुछ रहते हैं कि नहीं इसका काम अच्छ है लेकिन उसकी कीमत और बहुत फरक है यह तक्रीब बन जो मुझे मार्केट से तक्रीब बन जो है चार साड़े चार सो की मिली है और जो ट्रालों टीवी पेंट स्रिक है या उसका पैंकेक है वो तो तक्रीब बन इस टाइम पच्छी सो से तीन हजार के दरमयान में जहां भी कोशिश है अगल तो मार्कीट से लेना और अगर मेकप सिटी पे जाएं तो वहां तो पेक्स रेट हैं यहां तक रिबन अठाइस सो साड़े आठाइस सो इतने के अंदर मिल जाती है आपको बाकी यह कि इसका काम जो है उनको भी मैंने इसको यूज करते हुए देखा है और इसके साथ बेस और मेकप करना बड़ा आसान है क्यूंकि इसको सिंपली अगर आप स्पंज के साथ वैट स्पंज के साथ करें स्किन पे लगाएं तब इसका रिजल बहुत अच्छ है और अगर ब्रेश की लागर कि अगर यह काफी जो है मैं कहती हूं कि है मुनासिप तो बाकि यह के इन्शाला मैं इसकी मुकमल बेस डीटेल से बना कि आपको दिखाऊंगी किसी वक्त नेक्स्ट वीडियो में तो अगर आपको मेरा रिव्यू पसंद आया हो और मैक की अगर आपने भी यूस की हुई है यह बेस तो मुझे बताईएगा कि आपका एक्सपिरिंस कैसा रहा इसके साथ और शेयर कीजिएगा मेरे साथ कॉमेंट बॉक्स में और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब सुरूर कीजिएगा और मैं यू हूँ इस चैनल में और मुझे सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्यू अलाहाफिस